Hello everyone, this is Palakshirma, आज हम discuss करने वाले हैं chapter number 3 matrices से 1 mark previous year question So, इस question आप से बुला, if matrix A is equal to this and A square is equal to K, then write the value of K आपको A matrix given है और आपको पता है कि अगर मैं इसका square कर दो तो वो मेरे पास में क्या है, कुछ multiple आएगा A matrix का तो आपको वो multiple find out करना है कि क्या होगा अब यहाँ पर हमारे पास में A square हम लोग find out करेंगे A into A करके जब आप इसको solve कर लेंगे आपके पास में matrix आच चुकी है अब अगर मैं इस matrix को A से compare करूँ तो A मेरे पास में क्या था? 1, minus 1, minus 1, 1 अब यहाँ से compare करेंगे तो हम देखेंगे कि अगर मैं यहाँ से 2 को common ले लेती हूँ तो मेरे पास में यही matrix बन जाएगी है ना अगर मैं आपको इसको compare करके दिखाऊँ इस चीज को इसके साथ में अगर मैं इस matrix में 2 से multiply कर दूँ तो मेरे को पता है कि मेरे को यही मिलने वाला है तो यह के एक ही form में अगर हम बनाएंगे तो के की value हमें क्या मिल जाएगी 2A मिल जाएगी I hope यह question आप लोग को अच्छे से clear हो आओगा यहाँ पर के की value हो जाएगी 2 तो ऐसे ही और amazing questions को देखने के लिए आप लोग चैनल की shots को check out कर सकते हैं इस पूरी series का main motto यह है कि आप लोग 1 marks में बिल्कुल भी marks ना lose करें और बिल्कुल भी time भी waste ना करें Till then ऐसे और amazing questions के लिए तेखने के लिए चैनल को subscribe जरूब करिएगा Till then बावाए